पहले उपाय की बात करते हैं कि शादी के बाद काफी समय बीत चुका हो लेकिन पांच साल से ज्यादा नहीं हुआ है। शादी हुए दो साल हुआ, तीन साल हुआ, चार साल हो गया, साढ़े चार साल हो गया, लेकिन पांच साल अभी नहीं हुआ है और संतान नहीं हो पा रही है। क्या करना चाहिए? रोज सवेरे सूर्य भगवान को जल में हल्दी मिला करके जल अर्पित करें, नित्य प्रातः डेली मॉर्निंग। पति पत्नी नित्य प्रातः एक मंत्र का जप करेंगे। मंत्र होगा क्लीं कृष्ण क्लीं, क्लीं कृष्ण क्लीं। इस मंत्र का 108 बार जप करेंगे और पति पत्नी दोनों ही एकादशी का उपवास रखेंगे और इस दिन केवल लिक्विड डाइट लेंगे, फल का रस लेंगे, दूध पिएंगे, जूस पिएंगे, पानी पिएंगे, केवल लिक्विड डाइट लेकर के उपवास रखेंगे। जो एकादशी का उपवास है वो हार्मोनल इंबैलेंस को ठीक कर देता है। तो अगर हार्मोन्स की वजह से संतान नहीं हो पा रही है, जो कि ज्यादातर केसेस में होता है, तो इसको रखने से चीजें काफी बेहतर हो जाती हैं। दूसरी समस्या, विवाह के बाद पांच साल से ज्यादा बीत चुके हैं और संतान नहीं हो पा रही है, क्या करना चाहिए? अगर पांच साल से ज्यादा हो गए हैं तो नित्य प्रातः सूर्य भगवान को रोली मिलाकर जल अर्पित करें। पति पत्नी दोनों ही अर्पित करेंगे, केवल पत्नी की जिम्मेदारी नहीं है। पति पत्नी नित्य प्रातः एक मंत्र पढ़ेंगे, ओम क्लीं कृष्णाय नमः, ओम क्लीं कृष्णाय नमः। इस मंत्र का 108 बार जप करेंगे। पत्नी रोज शाम को तुलसी के नीचे घी का दीपक जलाएंगी, लेकिन रविवार के दिन नहीं जलाएंगी।